Welcome students in this another lecture of cockroach. पिछले लेक्चर में मैंने आपको कॉकरोच की इंटरनल एनाटॉमी के बारे में पढ़ाया और हमने अब तक उसमें digestive system, blood vascular system और रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ लिया है। एक थोड़ा सा मैं आपको क्विक रिवीजन दे देता हूँ, आप इसमें थोड़ा देख लीजिए कि कॉकरोच की जो डाइजेस्टिव सिस्टम है और उसकी जो एलिमेंट्री कैनाल है, हमने उसे तीन पार्ट में डिवाइड किया है, फोरगट, मिड गट और हाइंड गट। फोरगट के जो पार्ट्स थे उसमें हमने देखा है कि आगे माउथ है। Remember mouth is surrounded by mouth parts. कौन कौन से माउथ पार्ट्स हैं उसमें? तो आगे की तरफ लेब्रम है, पीछे की तरफ लेबियम है, दो उसके पास मैंडिबल्स हैं जिन्हें हम जॉज भी कहते हैं, उसके अलावा फर्स्ट मैक्सिला है और बीच में एक हाइपोफेरिंग्स जो टंग भी है उसे भी हमने कहा। और एक क्वेश्चन और पूछा, बताया था मैंने आपको कि what type of mouth parts are found in cockroach, तो आपका जवाब रहेगा the cockroach has got biting and chewing type of mouth parts. उसके बाद एक फेरिंग्स है, इसोफेगस है, क्रॉप का जो फंक्शन है वो स्टोरेज ऑफ फूड रहेगा, और गिजर्ड या जो प्रोवेंट्रिकुलस है उसमें सिक्स काइटिनस टीथ होते हैं जो फूड की ग्राइंडिंग करेंगे, यानी कॉकरोच में फूड की ग्राइंडिंग दो बार होगी। पहले खाते समय जो मैंडिबल्स हैं, जो उसके जॉज हैं, वो भी ग्राइंड करेंगे, वो भी काटेंगे, और एक बार फूड अंदर जाएगा तो एक बार फिर से उसकी ग्राइंडिंग होगी। उसके बाद मिड गट और then we have hind gut, उसको भी हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है, ileum, colon, rectum, which open outside through anus. और uh, आपको मैंने बताया ये हमारे पास यहाँ डायग्राम है, तो सिक्स टू एट इस तरह के इसमें हिपेटिक सीके हैं जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स का सिक्रीशन करते हैं। What is the location of hepatic caeca? तो at the junction of foregut and mid gut. Apart from that आपको यहाँ पर उसके एलिमेंट्री कैनाल में ये देखिए कुछ मेल्पिगिन ट्यूब्यूल्स भी दिखाई देते हैं। They have got excretory function but they are attached with the alimentary canal. और आगे मैंने आपको ये पूरा उसका किस तरह से फीडिंग होती है, कौन से उसके स्ट्रक्चर्स हैं, ये सारे बताया। और then we discussed about blood vascular system. Cockroach में ओपन टाइप का ब्लड वेस्कुलर सिस्टम है। और एक सीधे हम डायग्राम पर आ जाएं जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। ये देखिए कॉकरोच में एक लंबा सा इस तरह से ये हार्ट है जो कि थर्टीन चैम्बर्स में डिवाइडेड है। हर चैम्बर जो है वो फनल शेप है और उसके दोनों तरफ दो स्मॉल ओपनिंग्स होती है जिन्हें हम ओस्टिया कहते हैं। पूरी बॉडी जो कॉकरोच की है उसमें एक बड़ी सी कैविटी है, उस कैविटी को हम हीमोसील कहते हैं और उसमें एक क्लियर ट्रांसपेरेंट लिक्विड भरा रहता है जिसे हम हीमोलिम्फ कहते हैं। हीमोलिम्फ के मैंने आपको दो कंपोनेंट्स बताए, एक उसमें लिक्विड पार्ट प्लाज्मा होगा और दूसरा उसमें कुछ सेल्स होगी जिन्हें हम हीमोसाइट्स कहते हैं जो कि अमीबॉइड सेल्स होती है और इम्यून फंक्शन रहेगा उनका।
इसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया कि जो हीमोलिम्फ होता है उसमें कुछ फैट बॉडीज़ होती है और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फैट बॉडी से बनता है that they are analogous to the vertebrate liver, क्योंकि जो फंक्शन वर्टिब्रेट्स में लीवर का है वही फंक्शन कॉकरोच में फैट बॉडीज़ का है। कॉकरोच की जो हीमोसील है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, पेरिकार्डियल साइनस, पेरीविसरल साइनस और पेरीन्यूरल साइनस। और किस तरह से इसमें मैंने आपको एलरी मसल्स का रोल बताया कि कॉन्ट्रैक्शन जो एलरी मसल्स में होगा उससे जो हीमोलिम्फ है वो हार्ट में एंटर करता है और उसके बाद हार्ट की जो वॉल है उसमें जो कॉन्ट्रैक्शंस होंगे उससे वो हीमोलिम्फ आगे की तरफ बढ़ेगा। एंटीरियर एओर्टा से होके फिर वो हेड साइनस में से घूम के वापस पेरीन्यूरल साइनस में आएगा, फिर पेरीन्यूरल साइनस से वो पेरीविसरल साइनस में जाएगा और पेरीविसरल साइनस से वो जो हीमोलिम्फ है वो पेरिकार्डियल साइनस में जाएगा और वहाँ से वो हार्ट में एंटर करेगा। How many pairs of alary muscles are there? तो आपको याद रखना है कि there are twelve pairs of alary muscles. कहाँ अटैच्ड रहते हैं एलरी मसल्स? तो alary muscles are attach to the tergite, ऊपर की तरफ टर्गाइट से जुड़े रहते हैं, वो डायफ्राम से भी जुड़े रह-, डोर्सल डायफ्राम से भी जुड़े रहते हैं और इसके अलावा वो हार्ट से भी अटैच्ड रहते हैं। Then we talked very interesting respiratory system in cockroach. Cockroach में बड़ा ही एक शानदार हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम देखा जो कि उनके ट्रेकियल ट्यूब से बना हुआ है, कॉम्प्लेक्स नेटवर्क है। और ट्रेकियल ट्यूब्स की जो इनर लाइनिंग है मैंने आपको बताया कि वहाँ पर काइटिन की क्यूटिकुलर रिंग्स होती है जो उन्हें सपोर्ट करती है। Trachea divides into tracheal tubes and then tracheal tubes into divide into final small branches. उन स्मॉल ब्रांचेस को हमने ट्रेकियोल्स बताया है और जो ट्रेकियोल्स हैं they reach almost each and every cell और वहाँ जो ट्रेकियोल्स के एंड होते हैं उनमें थोड़ा सा, अ, टिश्यू फ्लूइड भरा रहता है और जिसके टिश्यू फ्लूइड के थ्रू गैसेस एक्सचेंज होगा, ऑक्सीजन डिजोल्व होकर अंदर चली जाएगी। और ये जितने भी ट्रेकियाँ हैं ये बाहर की ओर खुलते हैं और उनकी बाहर जो ओपनिंग्स होती है उन ओपनिंग्स को हम स्पाइरेकल्स कहते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि दो पेयर स्पाइरेकल्स इसके थोरेक्स में है और एट पेयर स्पाइरेकल्स जो होंगे वो इसके एब्डोमेन में है। तो total ten pairs of spiracles है। ध्यान रखना बच्चों, ये डोर्सल साइड में नहीं है। इस डायग्राम में हमने थोड़े ऊपर बना लिए हैं क्योंकि साइड में बनाता तो बना नहीं सकते हैं और हमें दिखते भी नहीं, तो मैंने थोड़ा ऊपर की ओर बना लिया। और यहाँ हमें एक ब्रीदिंग में कौन से मसल्स का रोल है, तो ये देखिए ये डायग्राम बनाया मैंने, टर्गो स्टर्नल मसल्स। मैकेनिज्म पूरा मैं आपको पिछली क्लास में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अब ये पाँच मिनट हमें लगे, लेकिन हमने थोड़ा सा इसमें रिवीजन कर लिया है कि पिछली क्लास में हमने क्या पढ़ा है और आज हम शुरुआत करेंगे एक्सक्रीटरी सिस्टम से। बच्चों, कॉकरोच में जो एक्सक्रीशन होता है वो मेल्पिगियन ट्यूब्यूल्स के थ्रू होता है। तो मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स जो होंगे वो मेल्पिगियन ट्यूब्यूल्स हैं। और जैसा कि आप सीधे इस डायग्राम पे आ जाइए, पहले मैं आपको ये डायग्राम एक्सप्लेन कर देता हूँ और उसके बाद हम देखेंगे। अब याद करिए कि ये बच्चों हमारे पास कॉकरोच की फोरगट हो जाएगी और ये sorry sorry not foregut, hindgut होगी।
इसको हम मिटा देते हैं। ये देखिए, ये कॉकरोच की अगेन मिस्टेक, ये देखिए कॉकरोच की यहाँ, ये देखिए कॉकरोच की यहाँ पर मिड गट है और ये उसकी हाइंड गट है। और इधर भी इस डायग्राम को भी देख लीजिए आप, ये यहाँ पे उसकी मिड गट है और ये उसकी, ये डायग्राम आप पहले भी देख चुके हैं बच्चों, ये उसकी हाइंड गट है। और इस मिड गट और हाइंड गट के जंक्शन पे we have around 100 to 150 Malpighian tubules. ये जो मेल्पिगियन है ये साइंटिस्ट है बच्चों, साइंटिस्ट का नाम है। और ये जो हमारे पास यहाँ डायग्राम बना रखा है, इस, ये, इसको मैं नाम दे देता हूँ डायग्राम बी। इस डायग्राम बी में आप देखिए, out of those 100 to 150 Malpighian tubules, मैंने यहाँ पे एक मेल्पिगियन ट्यूब्यूल बनाया है। ये जो ग्रीन कलर का है ये मेल्पिगियन ट्यूब्यूल है हमारा। और बड़ा ही सिंपल इसमें सिस्टम रहेगा। ये देखिए बच्चों, आपको ध्यान होना चाहिए कि ये जो बाहर वाला हमारा एरिया है, इस बाहर वाले एरिया में हीमोलिम्फ है, क्योंकि ये जो पूरी एलिमेंट्री कैनाल है कॉकरोच की और इनके जितने भी ऑर्गन्स होते हैं वो सारे हीमोलिम्फ में ही सबमर्ज्ड रहते हैं, डूबे रहते हैं। तो you must remember कि ये जो पार्ट है हमारा हीमोलिम्फ है और इसी हीमोलिम्फ में इनका नाइट्रोजिनस वेस्ट्स प्रेजेंट रहेंगे। तो ये जो हमारे पास सेल्स है, ये देखो हमारे पास मेल्पिगियन ट्यूब्यूल है, मैंने पूरी नहीं बनाई है, लेकिन ये जो सेल्स है इसमें आपको ध्यान रखना है, इनकी दो प्रॉपर्टी है। पहली प्रॉपर्टी तो ये है कि ये जो सेल्स है ये ग्लैंडुलर सेल्स है, यानी कि ये सिक्रीशन कर सकती है, साथ ही ये सीलिएटेड सेल्स है। करेक्ट बच्चों? तो इन सेल का फंक्शन है बच्चों कि ये बाहर से, यहाँ से जो नाइट्रोजिनस वेस्ट होगा उस नाइट्रोजिनस वेस्ट को एब्जॉर्ब करेगी, एब्जॉर्ब करने के बाद उसको यूरिक एसिड में कन्वर्ट करेगी। याद रखें आप, they convert it into uric acid, और वही यूरिक एसिड जो है वो यहाँ रिलीज़ कर लिया जाएगा। तो ये जो सारा है ये बच्चों यूरिक एसिड है। करेक्ट बच्चों? तो एक बार फिर से बोल रहा हूँ मैं, रिपीट कर रहा हूँ। ये जो हमारे पास सेल्स है यहाँ पर, ये जितनी भी सेल्स है in the wall of Malpighian tubule, Malpighian tubule की जो वॉल है उसमें जो सेल्स है उनकी दो प्रॉपर्टी है। एक तो वो ग्लैंडुलर सेल्स है, मतलब they can secrete. तो सिक्रीट क्या किया इन्होंने, यूरिक एसिड का सिक्रीशन किया। और they also have got cilia, तो ये सेल्स क्या करती है कि बाहर हीमोलिम्फ से ये नाइट्रोजिनस वेस्ट को एब्जॉर्ब करेगी, उसको यूरिक एसिड में कन्वर्ट करेगी और कन्वर्ट करने के बाद जब ये यूरिक एसिड यहाँ रिलीज़ कर दिया जाएगा, फिर ये यूरिक एसिड यहाँ से आगे बढ़ेगा। तो अब हम इसको देखो थोड़ा छोटा करते हैं, ये यूरिक एसिड यहाँ जाएगा, यहाँ से होते हुए ये पीछे हाइंड गट में चला जाएगा और फिर हाइंड गट से ये यूरिक एसिड इनका बॉडी से बाहर निकल जाएगा। हाँ, हम जानते हैं कि ऊपर से अनडाइजेस्टेड फूड भी आ रहा है, वो फूड भी यहीं से जाएगा और उसी अनडाइजेस्टेड फूड में यूरिक एसिड भी मिक्स हो जाएगा। तो कॉकरोच के पास सेपरेट एक्सक्रीटरी ओपनिंग नहीं है, आप ध्यान रख लेना। और जो इनका यूरिक एसिड है वो वहीं से बाहर निकल जाएगा। ध्यान रखना बच्चों, जिन एनिमल्स में पानी की स्कैरसिटी होती है, कमी होती है, पानी की अवेलेबिलिटी पुअर होती है, वो एनिमल यूरिक एसिड का एक्सक्रीशन करते हैं। अब ऐसा क्यों, ये तो मैं आपको एक्सक्रीटरी सिस्टम जो फिजियोलॉजी पढ़ाऊँगा उस समय इन सब पॉइंट्स के बारे में हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। अभी आपको ये याद रखना है कि कॉकरोच जो है वो यूरिकोटेलिक है, यूरिकोटेलिक एनिमल है, in the sense it excrete uric acid. इसका जो नाइट्रोजिनस वेस्ट है वो यूरिक एसिड है। तो ये आपको ध्यान रखना है बच्चों, और आपको समझ में आ ही गया होगा। फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ, बॉडी की जितने भी सेल्स हैं, जितने भी ऑर्गन्स हैं, जितने भी टिश्यूज़ हैं, वो अपना नाइट्रोजिनस वेस्ट सबसे पहले हीमोलिम्फ में रिलीज़ करेंगे। और ये जो हमारे पास मेल्पिगियन ट्यूब्यूल्स की सेल्स है, ये उस नाइट्रोजिनस वेस्ट को एब्जॉर्ब करेगी, उसको यूरिक एसिड में कन्वर्ट करेगी और फिर उसको कन्वर्ट करके यहाँ रिलीज़ कर देगी, यहाँ रिलीज़ कर देगी, यहाँ रिलीज़ कर देगी। और फिर क्योंकि इन सेल्स के ऊपर सीलिया है तो सीलियरी मूवमेंट से ये सारा इस तरफ आगे की ओर बढ़ेगा और फिर ये पीछे की ओर इनका जो अनडाइजेस्टेड फूड जा रहा है उस अनडाइजेस्टेड फूड के साथ इनका यूरिक एसिड भी बॉडी से बाहर निकल जाएगा। अच्छा, आप एक साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट अगर करना चाहें घर पे बैठ के, अगर आपके पास कहीं से कॉकरोच अवेलेबल हो जाए तो what you can do कि एक इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हैं ये प्रूव करने के लिए कि जो मेल्पिगियन ट्यूब्यूल्स है they play important role in excretion. तो देखिए आप क्या करें कि एक कॉकरोच पकड़ लें और हम ये जानते हैं कि ये कॉकरोच में इस तरह से उसकी बॉडी पर ऐसे सेगमेंट्स होते हैं, है ना, प्लेट्स होती है टर्गाइट और स्टाइनाइट। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि कॉकरोच को अपने हाथों में ग्लव्स पहन लें और कॉकरोच को का ये वाला जो एंड है यहाँ से कॉकरोच को पकड़ लें, एक इधर जहाँ उसका हेड है वहाँ से पकड़ लें और इस एंड को ऐसे खींचें, इस तरफ खींचें और इस एंड को इस तरफ खींचें, है ना। उल्टा कर लेना आप, ऊपर की तरफ तो विंग्स होंगे तो आपको विंग्स की तरफ नहीं या नीचे की तरफ ध्यान देना है। और जैसे ही आप कॉकरोच को थोड़ा सा खींचेंगे, ज़्यादा ज़ोर से मत खींच लेना, टूट के दो, दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, ऐसा नहीं करना है आपको। आपको क्या करना है, हल्का सा खींचोगे तो अभी क्या है कि ये इस तरह का अरेंजमेंट है इसका, दो स्टर्नाइट इस तरह से रहती है और बीच में ये हमारे पास यहाँ एक आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन है, आपको याद होगा, है ना। तो अब आप क्या इसको जैसे ऐसे पुल करोगे, इस तरह से खींचोगे दोनों तरफ से, तो ये एक स्टर्नाइट यहाँ आ जाएगी, दूसरी स्टर्नाइट दूर हो जाएगी थोड़ी, और ये जो इनके बीच की आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन है वो आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन आपको यहाँ पर ये दिखाई देगी। अब आपको क्या करना है कि वो इंसुलिन वाला इंजेक्शन नहीं आता है वन एम एल का, तो हल्का सा एक इंजेक्शन जो है वो आपको उस कॉकरोच की बॉडी में यहाँ लगाना है। उस इंजेक्शन में पहले आप थोड़ी सी एक या दो ड्रॉप्स इंक की भर लेना, अपनी जो नॉर्मल पेन में जो इंक डालते हैं ना बच्चों, वो भर लेना आप। तो देखो आप यहाँ इंजेक्शन लगाओगे उसको इस तरह से, यहाँ यहाँ लगा लो, यहाँ लगा लो, कहीं से भी लगा लो। आ, दो टर, दो स्टर्नाइट के बीच की जो आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन है वहाँ से आपको नीडल लगानी है, और नीडल को बहुत ज़्यादा अंदर भी नहीं जाना है, उसकी जो टिप वाले पोर्शन है नीडल की वो अंदर चली जाए। उसके बाद एक ड्रॉप जो है आप इंक की उसके अंदर रिलीज़ कर देना। बताओ बच्चों वो इंक किस में जाके मिक्स हो जाएगी? वो इंक उसके हीमोलिम्फ में घुल जाएगी, डिज़ोल्व हो जाएगी। अब क्योंकि ये जो इंक है ये इस कॉकरोच के लिए फॉरेन मटेरियल हो गया, ये किसी काम का नहीं होगा, तो कॉकरोच थोड़ी देर में क्या करेगा कि ये जो इंक है यहाँ सारी इकट्ठी हो जाएगी, उसको भी एब्जॉर्ब करके यहाँ ले लेगा और उसको यहाँ से फिर थोड़ी देर में निकाल देगा। तो आप एक काम करिए, दो कॉकरोच पकड़िए, एक कॉकरोच को, दोनों कॉकरोच को इंजेक्शन लगाइए, दोनों में इंक डाल दो आप एक एक बूंद की, और इंक डालने के 10 मिनट बाद आप उनमें से एक कॉकरोच को डिसेक्ट ओपन करो, यानी कि उसकी वेंट्रल साइड में या डोर्सल साइड में कहीं पर भी आप एक कट लगाओ और उसको ओपन कर दो। जैसे ही आप उस कॉकरोच को ओपन करोगे उसकी हीमोलिम्फ आपको पूरा, जो कि वाइट ट्रांसपेरेंट क्लियर होनी चाहिए, वो नीली नीली दिखाई देगी, नंबर वन फर्स्ट वाले कॉकरोच में। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि आपने जो इंक डाली वो उसके पूरे हीमोलिम्फ में डिसॉल्व हो गई। ओके, अब आप क्या करिए, थोड़ा वेट करिए, दूसरे वाले कॉकरोच को पाँच या छः घंटे तक रहने दीजिए और पाँच छः घंटे बाद आप उसको भी डिसेक्ट ओपन करिए।
जब आप दूसरे कॉकरोच को डिसेक्ट ओपन करोगे तो और आपको पता चलेगा कि उसकी जो हीमोलिम्फ है वो बिल्कुल क्लियर ट्रांसपेरेंट है। क्यों हो गई बच्चों क्लियर ट्रांसपेरेंट? रीज़न ये है कि उसमें जो आपने इंक डाली थी वो इंक मेल्पिगियन ट्यूब्यूल से एब्जॉर्ब हो जाएगी and you will find that ink into the Malpighi micro. अगर आपके पास माइक्रोस्कोप भी है तो आपको पता चलेगा कि उनके जो येलो येलो, वैसे नॉर्मली ये येलो कलर के होते हैं Malpighian tubules when you dissect open the animal, पर आपको इस बार उसके मेल्पिगियन ट्यूब्यूल्स ब्लू कलर के दिखाई देंगे। न सिर्फ आपको उसकी मेल्पिगियन ट्यूब्यूल ब्लू कलर की दिखाई देगी, अब बल्कि उसकी जो पीछे की तरफ हाइंड गट है उसको भी आप डिसेक्ट ओपन करोगे तो आपको इंक वहाँ मिलेगी। मतलब सारी इंक जो है हीमोलिम्फ से क्लियर हो गई, वहाँ से एब्जॉर्ब हो गई है और वो मेल्पिगियन ट्यूब्यूल से हो गए पीछे जो हाइंड गट है, एलिमेंट्री कैनाल है, वहाँ पहुँच जाएगी। और अगर पाँच छः घंटे आप वेट करो कॉकरोच को तो वो अपना जब डिफिकेशन करेगा, अपना फीकल मैटर बाहर निकालेगा, तो उसके साथ वो इंक भी बाहर निकल जाएगी। तो इस एक्सपेरिमेंट से बच्चों क्या प्रूव होता है, आप घर पे भी कर सकते हो ये एक्सपेरिमेंट। बस आपके पास ग्लव्स होने चाहिए, सैनिटाइज़र होना चाहिए, मुंह पे मास्क लगा लेना, और एक आपको एक इंजेक्शन की रिक्वायरमेंट है और एक थोड़ा सा इंक चाहिए आपको। इस तरह से आप ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हो और ये प्रूव कर सकते हो कि Malpighian tubules play important role, in fact main role in the excretion of cockroach. Okay बच्चों, तो आपको समझ में आ गया होगा कि कॉकरोच में एक्सक्रीशन के लिए कौन से स्ट्रक्चर हैं। एक्सक्रीशन के लिए cockroach has got Malpighian tubule. फिर से एक पॉइंट रिपीट कर रहा हूँ जो मैंने आपको पहले भी बनाया, बताया है कि जो ऑर्गन एक्सक्रीशन का काम करता है वही ऑर्गन ऑस्मोरेगुलेशन का भी काम करता है। तो remember one thing that the Malpighian tubule also play role in osmoregulation, means the regulation and the maintenance of osmotic concentration of body fluid. ऊपर आ जाते हैं बच्चों, क्या लिखा है उसको पढ़ लेते हैं। Excretory system of cockroach, the excretion is performed by Malpighian tubules. कितने होते हैं? 100 to 150। They are lined by, they यहाँ किसके लिए बोल रहा हूँ मैं, मेल्पिगियन ट्यूब्यूल्स के लिए बोल रहा हूँ। They are lined by glandular and ciliated cells. They absorb nitrogenous wastes, S लगा देते हैं, and convert it into uric acid. और जो एनिमल यूरिक एसिड का एक्सक्रीशन करेगा उसको हम यूरिकोटेलिक कहेंगे। एनिमल्स में मेनली तीन तरह के नाइट्रोजनस वेस्ट होते हैं, मैं पहले बता भी चुका हूँ मेरे पुराने लेक्चर्स में। कुछ एनिमल्स जो पानी में रहते हैं वो अमोनिया का एक्सक्रीशन करते हैं, तो उन्हें हम अमोनोटेलिक कहते हैं। कॉकरोच यूरिक एसिड का करता है। और कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो यूरिया का एक्सक्रीशन करता, करते हैं, तो उन्हें हम यूरियोटेलिक कहते हैं। घबराएं नहीं आप, ये सारी चीज़ें मैं आपको एक्सक्रीटरी सिस्टम में बाद में पढ़ाऊंगा, डिटेल में पढ़ेंगे हम।
ओके, तो मेन एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर जो कॉकरोच के हैं वो मेल्पिगिन ट्यूब्यूल्स हैं, but apart from Malpighian tubules cockroach has got some other excretory structure. याद रखना है, भूलना नहीं है, तीनों के तीनों याद रखने हैं। मेल्पिगिन ट्यूब्यूल्स के अलावा फैट बॉडीज, नेफ्रोसाइट्स और यूरिकोज ग्लैंड्स, ये तीन और स्ट्रक्चर्स हैं जो एक्सक्रीशन में रोल प्ले करते हैं, पर ये मेन नहीं है। फैट बॉडीज़ में मैंने आपको बताया कि स्पेशल टाइप की सेल्स होती है जिन्हें हम यूरेट सेल्स कहते हैं। ये वो सेल्स है बेटा जो यूरिक एसिड का स्टोरेज भी करती है और उनका प्रोडक्शन भी करती है। बॉडी में जितना भी वेस्ट होगा उससे ये यूरिक एसिड बना भी लेती है और बना के उनको स्टोर भी कर लेती है। कई बार, अ, यूरिक एसिड को स्टोर करने की रिक्वायरमेंट, यूरिक एसिड तो वेस्ट है ना बच्चों, वेस्ट को स्टोर क्यों करना पड़ता है बॉडी में, मैं रीज़न बता देता हूँ कि जो वेस्ट होता है उसमें नाइट्रोजन है। जैसे अभी मैंने ये बताया आपको कि इवन अमोनिया में भी नाइट्रोजन होता है, यूरिया में भी नाइट्रोजन होता है, यूरिक एसिड में भी नाइट्रोजन होता है। तो नॉर्मली ये नाइट्रोजनस कंपाउंड जो हैं ये वेस्ट मटेरियल है, पर कुछ एनिमल जैसे कॉकरोच जैसे एनिमल है ये उस वेस्ट को इकट्ठा भी करके रखते हैं कि हो सकता है कभी फ्यूचर में बॉडी में नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी हो जाए, और अगर नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी हो जाए तो उसी वेस्ट से they can get their nitrogen again. तो इस वजह से, uh, this is an example of storage excretion. Okay, इसके अलावा कॉकरोच की जो हार्ट है उनके जो चैम्बर्स हैं वहाँ पे कुछ सेल्स होती है जिन्हें हम नेफ्रोसाइट्स कहते हैं। They also produce uric acid, तो nephrocytes also play role in excretion. और एक मैं आपको यूरिकोज ग्लैंड, अभी कॉकरोच का जब हम मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे तो वहाँ हम बात करेंगे कि कॉकरोच में ग्लैंड होती है, मेल कॉकरोच में ही होती है, जिसे हम मशरूम ग्लैंड कहते हैं। उस मशरूम ग्लैंड का एक पार्ट है जिसे यूरिकोज ग्लैंड कहते हैं। मशरूम ग्लैंड में दो पार्ट होंगे, हम पढ़ेंगे आगे जाके, आ, सिर्फ मेल में होते हैं। And they also remove, they also remove nitrogenous waste. तो मैं अभी, अ, इसमें ज़्यादा यहाँ डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, हम जब यूरिकोज ग्लैंड पढ़ेंगे मेल में तो मैं इसको एक बार रिपीट कर दूंगा। एग्जाम में क्वेश्चन इनके फंक्शंस पे इतना डिटेल में नहीं आएगा, आपको सिर्फ पूछा जाएगा कि which one of the following is excretory structure in cockroach. ठीक है, तो अगर मेल्पिगिन ट्यूब्यूल्स दिया है तो फर्स्ट प्रेफरेंस तो आपकी मेल्पिगिन ट्यूब्यूल रहेगी, पर अगर मेल्पिगिन ट्यूब्यूल के साथ ये तीन नाम और दिए जाएं तो फिर ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑल ऑफ the above. तो इसलिए इनको भूलना नहीं है, they also play role in excretion. ठीक बच्चों, हाँ, that's it about excretory system. आगे बढ़ते हैं अब हम और कॉकरोच के नर्वस सिस्टम के बारे में बात करते हैं। सिंपल नर्वस सिस्टम है, इनवर्टिब्रेट्स में जैसा होता है अब तक हमने देखा है उसी तरह का होगा। याद कीजिए, अर्थवर्म का जो नर्वस सिस्टम था, अर्थवर्म में हमने देखा था कि उसकी एक नर्व रिंग होती है और नर्व रिंग के अलावा वेंट्रल साइड में एक डबल नर्व कॉर्ड है, गैंग्लियोनेटेड, हर सेगमेंट में गैंग्लिया आते। बिल्कुल वैसा ही नर्वस सिस्टम कॉकरोच का भी है। ये देखिए हमारे पास यहाँ, आ, ध्यान से देखिए, ये जो पार्ट है ये यहाँ पर जो है आपको एक बड़ा सा इसका ये ब्रेन दिखाई दे रहा है। बेसिकली अब इसमें कॉकरोच में हम इसको ब्रेन बोल देते हैं, होने को ये एक सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया है। यहाँ I don't think यहाँ लेबल कर रखा है, इसको हम सेरेब्रल गैंग्लिया भी कहेंगे या हम इसे सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया भी कहते हैं। तो यहाँ पर दो गैंग्लिया थे जो आपस में फ्यूज़ हो गए। ये देखो, एक ये था, एक ये है, दोनों आपस में, लेकिन ये फ्यूज़ हो जाते हैं और आपस में जुड़ जाते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए रहते हैं। और इस सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया को ही हम ब्रेन भी कहेंगे। और इसको ये सुप्रा इसोफेजियल क्यों कहा? क्योंकि इसोफेगस के ऊपर की ओर है। बच्चों मेरे पास एक डायग्राम और है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए आप यहाँ पे, तो ये, ये इसकी कॉकरोच की क्या हो गई, इसोफेगस हो गई। और ये जो हमारा पोर्शन है, ये येलो कलर का मैं हाईलाइट कर रहा हूँ इसको बच्चों, ये इसका सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया हो गया। ये देखो यहाँ पर, तो चाहे तो आप इसको ब्रेन कह दो, चाहे आप इसे सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया कह दो, करेक्ट। फिर यहाँ से ये देखो दो नर्व्स पीछे की तरफ इसके चारों ओर इसोफेगस के चारों ओर एक रिंग बन जाती है, और उसके बाद ये इसकी वेंट्रल डबल गैंग्लियोनेटेड नर्व कॉर्ड है। ये एक बच्चों फंडामेंटल डिफरेंस है वर्टिब्रेट और इनवर्टिब्रेट्स में। जैसे हमारी जो नर्व कॉर्ड है वर्टिब्रेट्स, चाहे मैं फिशेज ले लूँ, एम्फीबिया ले लूँ, रेप्टाइल्स ले लूँ, बर्ड्स ले लूँ, मैमल्स ले लूँ, इन सब की जो नर्व कॉर्ड होगी वो डोर्सल साइड में होगी। इवन हमारी भी देखो, हमारी जो पीछे वर्टिब्रल कॉलम है हमारा, उसी वर्टिब्रल कॉलम के अंदर हमारी नर्व कॉर्ड है। तो we all have nervous system on the dorsal side. जबकि जितने भी इनवर्टिब्रेट्स होते हैं, चाहे वो कॉकरोच हो गया, चाहे वो अर्थवर्म हो गया, इसके अलावा जिस जैसे एस्केरिस का जो मेन नर्व है वो उसकी लेटरल साइड में है, प्लेटीहेलमिन्थीज में। तो ये एक बेसिक डिफरेंस रहेगा, आपको अपने दिमाग में रखना है। क्वेश्चन आ सकता है बच्चों यहाँ से, what is the fundamental difference. Fundamental difference ये रहेगा कि जो वर्टिब्रेट्स होते हैं उनमें नर्वस सिस्टम डोर्सल साइड में होगा। डोर्सल साइड समझते हो ना बच्चों, ये ऊपर वाली साइड होती है उसको डोर्सल साइड कहते हैं। तो उनमें नर्वस सिस्टम डोर्सल साइड में होगा, और जो इनवर्टिब्रेट्स होते हैं उनका जो नर्वस सिस्टम है वो हमेशा वेंट्रल साइड में होता है। तो यहाँ पर भी देख लीजिए, और डिफरेंसेस हैं इनके नर्वस सिस्टम में, टाइम आने पर बताऊंगा। अभी मैं जस्ट थोड़ा सा आपको एक याद रखने के लिए बता रहा हूँ कि they have got their nervous system towards ventral side. बाकी तो बहुत कुछ पढ़ना है बच्चों, नर्वस सिस्टम के बारे में हम बाद में और डिस्कस करेंगे। तो ये देखिए इनके नर्व कॉर्ड कहाँ है, वेंट्रल साइड में है। दो नर्व कॉर्ड चल रही है पैरेलल, देखो एक ये चल रही है और दूसरी ठीक इसके साथ चल रही है, तो डबल नर्व कॉर्ड है वो, दो नर्व कॉर्ड्स चलती है वहाँ पैरेलल एक दूसरे के साथ। गैंग्लियोनेटेड है क्योंकि हर सेगमेंट में वहाँ पे एक गैंग्लिया होगा, तो गैंग्लियोनेटेड नर्व कॉर्ड है, और एक आगे की तरफ इसका ब्रेन बना हुआ है। तो बेसिकली हम कॉकरोच का जो नर्वस सिस्टम होता है उसे दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। मैं यहाँ जैसे ऊपर बना रखा है, लेकिन मैं फिर भी एक बार आपके सामने बना देता हूँ। The nervous system of cockroach is divided into two part. एक हो जाएगा उसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम, और इस सेंट्रल नर्वस सिस्टम में दो चीज़ें आ जाएगी, एक इसका जो कि अभी मैंने ब्रेन बताया है वो, और एक इसकी वेंट्रल नर्व कॉर्ड आ जाएगी। और एक होता है बच्चों पीएनएस, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। तो यहाँ से जो नर्व्स निकलेगी, कहाँ से? ब्रेन से, जो ये, ये देखो ये नर्व्स निकल रही है ब्रेन से, फिर ये, ये सारी जो नर्व्स निकल रही है बच्चों, these nerves comprises their peripheral nervous system, है ना। तो दो इस तरह से हमारे पास नर्वस सिस्टम के दो कंपोनेंट होते हैं, एक सीएनएस हो जाएगा और एक पीएनएस हो जाएगा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम और peripheral nervous system. Central nervous system के दो कंपोनेंट्स हो जाएंगे, एक उसका ब्रेन हो जाएगा और दूसरा उसकी वेंट्रल नर्व कॉर्ड हो जाएगी। और इस ब्रेन से और वेंट्रल नर्व कॉर्ड से जितनी भी नर्व्स निकलेगी वो सारी नर्व्स जो होगी they will comprises their peripheral nervous system. तो again come back to this diagram, ये देखिए आप यहाँ पे कि ये यहाँ पे इनका सेरेब्रल गैंग्लिया हो गया। सेरेब्रल, सेरेब्रल गैंग्लिया को एक नाम और दिया है हमने, सुप्रा इसोफेजल गैंग्लिया। और उसके बाद ये इनकी पूरी यहाँ से लेके यहाँ तक इनकी वेंट्रल नर्व कॉर्ड है। अब वेंट्रल नर्व कॉर्ड आपको यहाँ दिख ही गया होगा बच्चों, ये डबल है, दो नर्व्स चल रही है पैरेलल, करेक्ट। और हर सेगमेंट में एक गैंग्लिया है। अब आपको ध्यान रखना है कि तीन गैंग्लिया जो होंगे वो तो थोरेक्स में होंगे, क्योंकि थोरेक्स में तीन सेगमेंट होते हैं ना, एक प्रोथोरेसिक गैंग्लिया, एक मीजोथोरेसिक गैंग्लिया और एक मेटाथोरेसिक गैंग्लिया। तो ये जो थोरेसिक गैंग्लिया, इनको नाम दे देते हैं हम, ये प्रोथोरेसिक गैंग्लिया हो जाएगा, ये मीजोथोरेसिक गैंग्लिया हो जाएगा और ये मेटाथोरेसिक गैंग्लिया हो जाएगा, करेक्ट। उसके बाद ये यहाँ से इसका एब्डोमन शुरू हो गया। एब्डोमन में हमने बात, बात की थी कि टोटल उसमें दस सेगमेंट्स होते हैं, तो इस, इस तरीके से इसमें दस गैंग्लिया होने चाहिए, पर दस नहीं है, छः ही हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः। लेकिन आप ये देखो कि जो छठा गैंग्लिया है, सिक्स नंबर का जो हमारा गैंग्लिया है, ये काफ़ी बड़ा है। तो बेसिकली ये सिक्स्थ, सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ गैंग्लिया जो हैं वो सारे के सारे फ्यूज्ड हो गए, हो गए हैं और इसलिए ये एक बड़ा सा गैंग्लिया बन गया। हम्म, इसमें आप देखिए इवन ये गैंग्लिया जो हैं ये भी आपस में एक दूसरे के साथ फ्यूज़ हो चुके हैं, है ना। गैंग्लिया मैं आपको बता चुका हूँ what is ganglia.
जो न्यूरॉन की सेल बॉडी है उनका जो ग्रुप होता है उसे हम गैंग्लिया कहते हैं। पिछली बार मैंने आपको पहले समझा चुका हूँ ये सारी चीज़ें। और यहाँ ये देखो, इनको हम लेटरल लॉन्जिट्यूडिनल कनेक्टिव्स कहते हैं। लेटरल साइड में है, लॉन्जिट्यूडिनल कनेक्टिव्स हैं, तो these are called, यहाँ मैं लिख लूँ lateral longitudinal connectives. That's it बच्चों, ये इसका नर्वस सिस्टम हो गया। सिंपल है, आपको बस ध्यान रखना है कि इसका ब्रेन है और पीछे की तरफ एक वेंट्रल नर्व कॉर्ड है। अब देखें हम इसमें एक चीज़ और इंटरेस्टिंग है, बड़ी मज़ेदार, मैं आपको बताऊं कि जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है उसका इतना सा पार्ट तो हेड में है और बाकी ये सारा पार्ट इसका थोरेक्स और एब्डोमन में है। तो अगर आपके पास कोई कॉकरोच हो और आप उस कॉकरोच को कैंची लेके उसका जो हेड है उसको काट के अलग कर दो आप, तो एक तो ये कि बेटा कॉकरोच मरेगा नहीं, अगले छः सात दिनों तक नहीं मरेगा वो। कई बार सात आठ दिनों से आठ नौ दिन तक वो ज़िंदा रहता है, नहीं मरता है। क्यों नहीं मरता है? क्योंकि उसके हेड में नर्वस सिस्टम का फिर थोड़ा सा ही पार्ट है। Most of the part of nervous system जो है वो उसके एब्डोमन में ही प्रेजेंट है, उसके थोरेक्स में प्रेजेंट है, उसके एब्डोमन में प्रेजेंट है। तो इसलिए वो एक तो मरेगा नहीं। हाँ, लेकिन क्योंकि आपने उसका हेड काट के फेंक दिया है ना बच्चों, तो वो खाना पीना नहीं कर पाएगा। बट एनीवे, उसके हीमोलिम्फ में जो फैट बॉडीज़ है उनमें मैंने आपको बताया था कि ग्लाइकोजन और लिपिड जो है स्टोर्ड रहता है, तो वो storage next seven eight days के लिए इनफ होता है। तो नेक्स्ट सेवन एट डेज तक वो जो कॉकरोच है आराम से ज़िंदा रहेगा, वो स्टोर्ड फूड है उससे काम चला लेगा और उसके बाद जाके वो मरेगा। और वो भी इसलिए नहीं मरा कि आपने उसका नर्वस सिस्टम काट दिया, वो इसलिए मरा कि अब उसके पास जितना भी स्टोर्ड फूड था वो ख़त्म हो गया। तो this is very interesting, आप अगर चाहें तो ऐसा भी एक एक्सपेरिमेंट कॉकरोच को पकड़ के कर सकते हैं। Let's see हमने ऊपर क्या लिखा है, इसमें नोट्स में क्या लिखा है। नर्वस सिस्टम को हम दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम और peripheral nervous system. Central nervous system में ब्रेन है, ब्रेन बेसिकली वो सुप्राइसोफेजियल गैंग्लियन वही ब्रेन को रिप्रेजेंट कर रहा है। Then what is there in the ventral nerve cord, ध्यान से सुनना इस लाइन को। Segmentally arranged fused paired ganglia joined by longitudinal connectives. तो देखो अभी हमने क्या कहा कि हर सेगमेंट में उसमें इस तरह के गैंग्लिया है, ये देखो इस तरह से हर सेगमेंट में गैंग्लिया है। तो सेगमेंटली अरेंज्ड फ्यूज्ड, ये आपस में एक दूसरे के साथ, ये देखो बच्चों मैं यहाँ बना रहा हूँ कि ये आपस में एक दूसरे के साथ फ्यूज हो गए। Segmentally arrange fused paired ganglia joined by longitudinal connectives. तो ये देखो एक मैं इसको कनेक्ट कर दूं, ये कनेक्ट कर दूं, ये कनेक्ट कर दूं, ये इस तरह से हम इनको कनेक्ट कर दिया जाए तो ये जो हो गए ये इनके क्या हो गए बच्चों, लॉन्जिट्यूडिनल कनेक्टिव्स। और इस तरह से इनकी एक वेंट्रल नर्व कॉर्ड बन जाएगी। समझ में आया? हाँ, एक और डायग्राम में बता देता हूँ। इसमें देखिए, यहाँ से मैंने ये ब्रेन से कुछ नर्व्स निकाल रखी है। तो हेड वाले रीजन में कौन से दो मेन सेंसरी ऑर्गन, एक तो वहाँ पे उनकी कंपाउंड आइज है और एक वहाँ पे एंटीना है और वहाँ पे माउथ पार्ट्स भी है। तो ये जितनी भी नर्व्स आपको यहाँ दिखाई दे रही है, these nerves are basically supplying compound eyes, antenna और जो है माउथ पार्ट्स, क्योंकि वहाँ पे कई सारे बच्चों सेंसरी स्ट्रक्चर्स होते हैं ना, टच सेंसरी, सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं, कीमो सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं, टेस्ट रिसेप्टर्स वहाँ पे सारे प्रेजेंट हैं। तो ये नर्व्स जो है वो वहाँ जाएगी। तो that's it about the nervous system. बस छोटा सा है ये, इस तरह के जो नोट्स हैं आपको इन पर ज़्यादा ध्यान देना, मैं सारा वापस बना तो देता हूँ। अच्छा, ये, अ, कितने गैंग्लिया है वो ध्यान रखना, थ्री पेयर्स इन थोरेक्स हैं और six pairs in abdomen. Abdomen में होने तो कितने चाहिए थे, दस पेयर, लेकिन छः पेयर ही है, क्योंकि जो लास्ट वाला पेयर है six pair, it is fused of six, seventh, eight, ninth and tenth ganglia. Very good, आगे बढ़ते हैं and let's talk about sensory system. Cockroach का सेंसरी सिस्टम बड़ा ही इंपॉर्टेंट है बच्चों। देखिए आप, कॉकरोच का जो सेंसरी सिस्टम है उसमें कौन-कौन से उसके स्ट्रक्चर्स हैं, यहीं से मैं करवा देता हूँ, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं। एक तो उसमें एंटीना है बच्चों, आपने देख ही लिया, आगे दो बड़े-बड़े एंटीना होता है। सारे इंसेक्ट्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है एंटीना। अगर किसी में एंटीना है तो एंटीना और मैंडिबल्स जो होगा ये बड़े इंपॉर्टेंट फीचर्स होते हैं। मैंडिबल सेंसरी नहीं है, मैंडिबल तो जोज हैं, लेकिन जस्ट बता रहा हूँ मैं कि जो हमारे इंसेक्ट्स हैं उनका एक मेन फीचर है ये presence of antenna and presence of mandibles. What type of receptors are present on the antenna? तो एक तो बच्चों वहाँ पे टच सेंसरी होंगे और एक वहाँ पे कीमो सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं जो डिफरेंट केमिकल्स का पता लगाते हैं एनवायरनमेंट में। कॉकरोच किसी भी चीज़ को हाथों से टच करके फील नहीं करता है, वो अपने एंटीना से फील करता है। इवन सामने वाला, अ, मेटिंग जब ये करते हैं कॉकरोच, तो एक मेल कॉकरोच को ये कैसे पता चलेगा कि आसपास सराउंडिंग में जिसके साथ वो कॉपुलेशन करने वाला है वो फीमेल कॉकरोच है। तो बच्चों इनमें ये जो कॉकरोचेज होते हैं और दूसरे भी कई सारे जो इंसेक्ट्स होते हैं वो कुछ केमिकल रिलीज़ करते हैं, उन केमिकल्स को हम फिरोमोन्स कहते हैं। पढ़ूँगा मैं आपको फिरोमोन्स अच्छे से डिटेल में बात करेंगे इनके बारे में भी। जब मैं हार्मोन्स पढ़ूँगा तो फिरोमोन्स भी पढ़ूँगा, पर अभी जस्ट इतना ही बता देता हूँ कि जो, अ, मेल कॉकरोच और जो फीमेल कॉकरोचेस होते हैं ये अलग-अलग तरह के केमिकल्स रिलीज़ करते हैं, इनको हम फिरोमोन्स कहते हैं। और ये जो इनके एंटीना है उन एंटीना से उन केमिकल्स को फील कर लेते हैं कि, आ, जो आसपास उनके घूम रहा है वो मेल कॉकरोच है या फीमेल कॉकरोच है, क्योंकि मेल कॉकरोच का केमिकल अलग होगा और फीमेल कॉकरोच से जो केमिकल रिलीज़ होगा, जो फिरोमोन रिलीज़ होगा वो डिफरेंट होगा। And that is how they identify their, uh, opposite sex. तो ये ध्यान रखना है कि जो एंटीना होते हैं उन पे कीमो सेंसरी सेंसर्स भी लगे रहते हैं, रिसेप्टर्स होते हैं, कीमो सेंसरी रिसेप्टर्स, और उन पर टच रिसेप्टर्स भी होते हैं। उसके अलावा इनके पास कंपाउंड आइज होती है। They have got maxillary palp and labial palp. अब इस मैक्सिलरी पैल्प और लेबियल पैल्प को दिखाने के लिए मुझे वापस पीछे जाना पड़ेगा। मैंने जो कॉकरोच के डायग्राम बनाए थे इनके माउथ पार्ट्स के, वहाँ पर जाएँ हम। ये देखिए हमारे पास, ये देखिए, तो ये अब हमारे पास यहाँ जो येलो कलर से मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, अगर आपको दिखता हो तो दोनों तरफ देखिए, ये, ये बच्चों मैक्सिला के ऊपर मैक्सिलरी पैल्प हैं, ये इनको हम मैक्सिलरी पैल्प कहते हैं, पी ए एल पी। और मैं पहले भी बता चुका हूँ कि इनके ऊपर भी ये देखो, ये, ये इस तरह इनके ऊपर ये रिसेप्टर्स होते हैं, कीमो रिसेप्टर्स होते हैं। और सिमिलरली ये जो हमारा लेबियम है, है ना, इसके ऊपर भी ये देखो, ये, ये पैल्प्स दिखाई दे रहे हैं, तो इसको तो हम कहेंगे लेबियल पैल्प, लेबियल पैल्प, और इन इसको और इसको हम कहेंगे मैक्सिलरी पैल्प। तो ये they are also included in their sensory structures. Come to the, uh, ये पार्ट पे आ गए। तो देखो कॉकरोच के जो सेंसरी सिस्टम है, क्या-क्या चीज़ें इंक्लूडेड है। एंटीने हो गए, उन पर टच सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं, कीमो सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं। कंपाउंड आइज लाइट के लिए है, इमेज बनाने के लिए है। मैक्सिलरी पैल्प और लेबियल पैल्प आपको समझ में आ ही गया होगा कि टच एंड टेस्ट रिसेप्टर्स होते हैं। लेबियल पैल्प पे भी टेस्ट रिसेप्टर्स होते हैं। और एक एनल सरकाई मेल और फीमेल दोनों में होते हैं। आपको याद है कॉकरोच के जो पीछे वाला जो एंड होता है उसमें यहाँ पे ये इस तरह के एनल सरकाई है। और मैंने आपको बताया था कि इनके ऊपर फोनो रिसेप्टर्स होते हैं, साउंड रिसेप्टर्स होते हैं जो हियरिंग में काम आते हैं, है ना। मेल कॉकरोच और फीमेल कॉकरोच में डिफ्रेंशिएट कैसे करोगे बच्चों कि अगर सिर्फ एनल सरकाई प्रेजेंट है तो वो फीमेल कॉकरोच होगा, और एनल को एनल सरकाई के साथ साथ यहाँ पे अगर कोडल स्टाइल भी हैं, पीछे आपको दो दिखाई देते हैं ऐसे स्ट्रक्चर, तो इसका मतलब ये मेल कॉकरोच हो गया। चलिए इन सबको हमको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है, लेकिन इनमें से जो हमारी कंपाउंड आइज है उनको हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। ये हमारे पास डायग्राम ए बना हुआ है, ये हमने एक स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, सैम कहते हैं हम उसको। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी दो तरह की होती है, स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी और ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी। तो सैम और टैम ये होते हैं। I think आपको आपने कहीं बॉटनी वगैरह में पढ़ा होगा और नहीं पढ़ा है तो मैं आपको ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से किस तरह की इमेजेस बनती है वो भी कभी बताऊंगा। पर अभी ये जो आपको यहाँ इमेज दिखाई दे रही है ये स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से है, हमारे नॉर्मल लाइट स्कोप, लाइट माइक्रोस्कोप की इमेज नहीं है। और इसमें ये आपको ऐसे छोटे-छोटे ये जो, अम, स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं, these are called ommatidia, है ना, इनकी यूनिट्स है ये बच्चों। A compound eye is made up of 2000 small units called ommatidia. इसमें मैं बता देता हूँ, टीडियम सिंगुलर है और टीडिया प्लूरल है। तो ये अगर हम इसको ऐसे काट दें तो हमारे पास देखिए यहाँ पर एक सेक्शन बना हुआ है और ये जो हेक्सागोनल आपको एक सिंगल ओमेटीडिया इस तरह से ये दिखाई दे रहा है बच्चों। मैं कलर चेंज कर देता हूँ, थोड़ा रेड ले लेता हूँ। ये देखिए, ये इसमें यहाँ पर कई सारे आपको ओमेटीडिया दिखाई दे रहे हैं और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये एक सिंगल ओमेटीडियम है पूरा, ये दूसरा ओमेटीडियम है, ये तीसरा ommatidium. And how many such ommatidiums are there? Total 2000 such ommatidia are there. Okay बच्चों, आ, ये एक क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा कि जो इनकी यूनिट होती है कंपाउंड आई की, उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम ओमेटीडिया कहते हैं। और अब आप देखिए, मैं यहाँ पर एक डायग्राम और बना हुआ है, ध्यान दीजिए कि जैसे हमारे पास एक ओमेटीडियम ये है नंबर वन, दूसरा ओमेटीडियम, तीसरा, चौथा, फिर ऐसे बहुत सारे ओमेटीडियम हैं। That's it, कोई खास बात नहीं है। अब ये सामने हमारे पास एक ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा कोई ऑब्जेक्ट ही है, ठीक है बच्चों, और कॉकरोच इसको देखना चाहता है। तो हमारी आइज़ में और कॉकरोच की आइज़ में एक फ़र्क होगा कि जिस ओमेटीडिया के सामने जो पार्ट होगा उसकी इमेज उसमें बनेगी, तो इसकी इमेज इसमें बन जाएगी, इसकी इमेज इसमें बनेगी और इसकी इमेज जो होगी वो इसमें बनेगी। मतलब ऑब्जेक्ट जो इमेज है वो छोटे-छोटे पार्ट्स में बनती है। तो हम लिख दें the image is formed in small parts. और अब बेसिकली होता क्या है बच्चों कि हर ओमेटीडिया अपने बेस पर, ये देखो ये नर्व से जुड़ा हुआ, ये नर्व्स हैं और यहाँ से सारी इंफॉर्मेशन ब्रेन में चली जाएगी। ब्रेन का मतलब सुप्राइसोफेजल गैंग्लिया में चली जाएगी और वहाँ जाके ये जितने भी छोटे-छोटे टुकड़े हैं इमेज के, उनको सबको आपस में एक साथ प्रोसेस कर दिया जाएगा और एक सिंगल इमेज बन जाएगी। ऑफ कोर्स मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो इमेज बनती है ये बहुत ज़्यादा शार्प नहीं होती है, पुअर रिजोल्यूशन होता है इसका, रिजोल्यूशन पुअर होगा। पर इससे एक फ़ायदा ये हो जाता है कि एकदम डिम लाइट में भी इमेज बन जाएगी। रिजोल्यूशन पुअर होने का भी कारण बता देता हूँ बच्चों कि कई बार जैसे ये वाला जो है इसका कुछ पार्ट इधर भी बन जाएगा, क्योंकि लाइट है बच्चों, लाइट तो अब सीधी भी जाएगी और लाइट इधर भी जाएगी, तो इसका कुछ पार्ट इसमें भी बनेगा और इसमें भी बनेगा, और इसका कुछ पार्ट इसमें भी बनेगा और इसमें भी बनेगा। सिमिलरली इसका कुछ पार्ट की इमेज इधर भी बनेगी और इधर भी बनेगी, तो ऑब्वियसली वो जो इमेज होगी वो शार्प नहीं होगी। लेकिन at the same time advantage ये हो रहा है कि एक ही चीज़ की इमेज आसपास दो चार ओमेटिडिया में बन रही है, तो अगर लाइट बहुत पुअर है तब भी उसको वो ऑब्जेक्ट दिखाई दे जाएगा। अब इसको वैसे भी कोई शार्प इमेज की रिक्वायरमेंट नहीं है, इसको तो सिर्फ इतना पता लगाना है कि उसके सराउंडिंग में कोई है कि नहीं। उसको ये नहीं देखना है कि मेरी आँख कितनी कैसी है और मेरे आँखों के ऊपर जो मेरे हेयर्स कैसे हैं, ये इतनी डिटेल में उसको जाना भी नहीं। उसको तो सिर्फ ये दिखना है कि उसके आसपास कोई ऑब्जेक्ट है, और पर्टिकुलरली इसकी जो बिल्कुल अंधेरे में भी देख लेगा ये। और किरण रीज़न समझ में आ गया आपको कि अंधेरे में क्यों देख लेगा ये, क्योंकि एक ही पार्ट की जो इमेज है वो आसपास दो चार जगहों पर और बन जाएगी, है ना। समझ में आई बात आपको? आप थोड़ा सा यूँ कंफ्यूज हो रहे होंगे कि स्टार्टिंग में मैंने बोला है कि जो सामने होगा उसी की इमेज बनेगी। Exactly what I want to say कि अगर कोई ऑब्जेक्ट यहाँ भी है, है ना, तो अब इसकी इमेज यहाँ तो नहीं बन सकती ना, तो इसकी इमेज यहाँ बनेगी। और यहाँ अगर राइट साइड में कोई हमारे पास यहाँ कोई पार्ट है तो उसकी इमेज ऑब्वियसली यहाँ बनेगी, उसकी फिर यहाँ नहीं बनेगी। लेकिन हाँ, जो पास पास ऑब्जेक्ट्स हैं वो ओवरलैप कर जाएँगे, उसमें ओवरलैपिंग डेफिनेटली होगी बच्चों। और बिकॉज ऑफ दैट ओवरलैपिंग ये जो इमेज बनेगी ये पुअर रिजोल्यूशन की होगी, उसमें उतनी शार्पनेस नहीं होगी। लेकिन आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि हाई हाईली सेंसिटिव इमेज बनेगी, हाई सेंसिटिविटी होती है इसमें, यानी कि जो एकदम डिम लाइट होगी उसमें भी इसको दिख जाएगा। और यही कारण है कि कॉकरोच को रात को दिखाई दे देता है। और अगर रात को दिखाई दे देता है तो मैंने यहाँ लिखा है बच्चों, देखिए ये नॉक्टर्नल विजन है इसमें। तो बस ये दो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं आपके। मैं इसको एक बार नोट्स में हमने क्या लिखा है उसको पढ़ लेते हैं। इतना पार्ट हमने पढ़ लिया है पहले। अब let's talk about the compound eyes. Each compound eye is made up of 2000 units called ommatidia. और जो टुकड़ों टुकड़ों में जो इमेज बनती है उसको हम मोज़ेक विजन कहते हैं। More sensitive but less resolution. तो ये ध्यान देना है आपको, मोर सेंसिटिव है मतलब अगर लाइट ढंग से नहीं भी है, अंधेरा भी है, हल्के से डिम लाइट है, उसमें भी इमेज बन जाएगी। और लेकिन उसका जो शार्पनेस होगी, उसका जो रिजोल्यूशन होगा वो पुअर होगा। करेक्ट बच्चों? और ये एक नया वर्ड जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया नहीं आपको, मोज़ेक विजन क्या होता है। तो mosaic vision when image is formed in small parts. हमारे ऐसा नहीं होता, हमारा एक साथ बनती है, सिंगल इमेज बनती है ना। तो when image is formed in small parts, तो इस तरह के विजन को हम मोज़ेक विजन कहते हैं। And why image is formed in small parts बेटा? तो क्योंकि इनकी जो आंख होती है वो सिंपल आई तो है नहीं, सिंगल आई तो है नहीं, वो कंपाउंड आई है, तो किसी भी ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनेगी वो टुकड़ों टुकड़ों में बनेगी। क्लियर? और अब हम आगे बढ़ते हैं कॉकरोच के रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में डिस्कशन करते हैं।